पचास से ज़्यादा परिवार यहां पर फंस गए है ये जानकारे निकल कर आ रही है अलंकि NDRF की टीम यहां पर रवाना हो गई है रेस्क्यू ऑपरिशन के लिए तो जमीन खिसकने से आपको बता दें कि राएगड में लैंस्लाइड हुआ है पचास से ज़्यादा परिवार सीधे तोर पर प्रभावित हुए है महाराश के रायगर में आपको बता दें कि लैंड स्लाइड हुआ है जिसकी वज़े से 50 से ज़्यादा परिवार यहां पर फंस गए है NJRF की टीमों को यहां पर रवाना किया गया है किस तरीके से इन लोगों को रेस्क्यू किया जाए ज़ से ज़ सलामती के लिए इसको सुनिश्वित किया जा रहा है और यह तस्वीरें आप देख पा रहे हैं महाराश के रायगर से क्यूंकि महाराश के कई इलाकों में भारी बारिश का अलर्ट भी जारी किया गया है विवेक हमारे सयोगी पोलाइन के ज़रे मारसा जुड़ रहे हैं विवेक क्या जानकारी मिल पा रहे हैं कितने परिवार जो है यहां पर फंसे हुए हैं एंडियारेफ की तरफ से कितनी तेजी से रेस्क्यू आपरिशन चलाय जा रहा है मॉनिका देखें आपको पताएं चाहेंगे कि राइगड के खालापूर में यह बड़ा लैंस्लाइड हुआ है और एंडियारेफ की टीम वहापे अभी जस्ट पहुची है और एंडियारेफ की टीम के मताबिक उस लैंस्लाइड में 50 से 14 परिवार वाले उसमें फसे हुए ह अभी हैंड का हैड काउंट अभी कंफर्म नहीं कर पा रहे हैं कि कितने लोग उस लैंस्लाइड में फसे हुए हैं लेकिन एंडियारेफ की टीम वहापे जो मौजूद है उनका साफसर पहकेना है कि इस पूरे लैंस्लाइड में तकरिवन 80-90 लोग फसे होनी कि उन्हें जा पहुंचेंगे अब खुशिस की जा रही है कि खालापूर में जो लैंस्टाइड हुआ है जिसमें बताएं जा रहा है कि आशंका चताई जा रही है कि 80-90 लोग वहां पर फसे हुए हुए उन्हें जल सीजल रेस्कू किया क्या जाएं को कि महाराश में 24 गंटे 48 गंटे से क में 610 तिरयगर्ों घजिढ़र खुशा और अतननंगरी में डिन आरे अरे लेट था पूरे दिन पर राइश हो धियो लगए आप को वहां पर महां सरकार के जो फ्र आशन है वहें पाँच रहे हैं डोनों संकरें compress your पर जानकारी मिल पारे हैं कि रेड और अरर्ट भी जारे किया गया है माराश्रक के कई आगो में अभी फिलाल किस तरीके का मौसम पर बना हुआ है क्यूंकि जिस तरीके से लेंड्सलाइड हुआ है और अगर बारिश होती है तो कहीं नगाई चालेंजिंग हो सकता है रेस्क्यू करना लोगों को अपने देखें मौसम बहुत जो बहुत बड़ा चैलेंजिंग फैक्टर हो जाता है किसी भी रेस्क्यूर्स और शाफिक्शन करने के लिए क्योंकि जब बारिश होती है तो लैंस्टाइट को जो खत्रा होता हुआ वह भी काफी जादा बढ़ जाता है एक हिस्सा लैंस्ट दूसरा हिस्टा भी करने काफी खत्रा बना रहता है इसलिए बारिश को देखते हुए और तो लोग अंदर फर्चे वह उसको देखते हुए प्रशाशन बहुत ज्यादा उसमें अलर्ट है और यह कोशिश की जा रही है कि दोनों टीमें SDRF और NDRF की टीम यहां पर जल से जल्द पहुंचे और तमाम लोगों को रेस्ट्यू करें